सो हेलो एवरीवन, ये आज के दिन का पहला ही वीडियो है। बाकी अगर आपने कल के इन वीडियोस को नहीं देखा है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल वीडियोस है, चाहो तो देख सकते हो, आपको चैनल पर मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जैसा आपको थंबनेल देख करके समझ में आ ही गया होगा, इस वीडियो में हम न्यूज़ के बारे में बात करने वाले हैं, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़, कुछ stocks के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को, इसी तरह के नॉलेज वाले वीडियोस के लिए भी और न्यूज़ वाले वीडियोस के लिए भी। जैसे देख सकते हो कल मैंने कवर किया था एमपीसी की मीटिंग में जो शक्तिकांता दास जी का कमेंट्री था वो कैसा था और सब कुछ मैंने कवर किया था। तो सब्सक्राइब करके बेल notification प्रेस करके ऑल पे सेट कर सकते हो। मैं आगे बढ़ता हूँ एंड बात करते हैं सबसे पहले निफ्टी के बारे में। तो निफ्टी आप देख सकते हो यहाँ से निफ्टी खुला एंड अभी जो है लगातार नीचे ऊपर करते करते थोड़ा भी नीचे ही है। और परसेंटेज की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स माइनस में है। और सबसे पहले तो यार मैक्वायर ने डाउनग्रेड किया है कुछ stocks को, ठीक है, जिसमें से H D F C life, I C I C I prudential life और एस बी आई लाइफ, मतलब जो लाइफ इंश्योरेंस वाले हैं, ठीक है, उन्हीं को इन्होंने डाउनग्रेड किया है। और एच डी एफ सी के लाइफ इंश्योरेंस, आई सी आई सी आई का, आई सी आई सी आई का prudential and S B I life, इन तीनों को डाउनग्रेड किया है न्यूट्रल पे। तो और टारगेट प्राइस को भी कट किया है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो रिसर्च ने क्या किया है, कट किया टारगेट प्राइस को। H D F C life का सिक्स फिफ्टी फाइव पहले था और अभी ये फाइव फिफ्टी सिक्स हो चुका है टारगेट प्राइस। एंड इन तीनों को ही, सबसे पहली बात तो इन तीनों को ही आउट परफॉर्म, मतलब ये तीनों का जो पहले आप कह सकते हो रेटिंग था वो आउट परफॉर्म था। एंड उसके बाद अभी जो है ये न्यू, न्यूट्रल रेटिंग हो चुका है, मतलब आउट परफॉर्म से डाउनग्रेड करके न्यूट्रल पे ला दिया गया है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले कि टारगेट प्राइस कितना कट किया गया, तो H D F C life का जैसे मैंने बताया सिक्स फिफ्टी फाइव से कट करके फाइव हंड्रेड फिफ्टी सिक्स पे ला दिया गया है, जबकि I C I C I prudential life का एट फिफ्टी से कट करके फोर एटी सिक्स पे ला दिया गया है। And S B I life insurance का पंद्रह सौ अस्सी वन फाइव एट ज़ीरो से कट करके तेरह सौ छः वन थ्री ज़ीरो सिक्स पे ला दिया गया है। तो ये सब इसके कुछ नंबर्स हैं। एंड बाकी uh, वही चीज़ है कि मैक्वायर ने डाउनग्रेड किया, इसका मतलब ये नहीं कि कंपनीज ख़राब हो जाती है, इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ से कंपनियाँ गिरते ही रहेंगी एंड uh, मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है, नॉर्मल सी चीज़ है, कोई अपग्रेड करता है कोई डाउनग्रेड करता है, ऊपर नीचे चलती रहती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के तरफ से। तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स ने 52 वीक्स हाई हिट किया है और क्यों हिट किया है तो इसके पीछे का रीज़न देख सकते हो, board to consider stock split. तो यहाँ पे जो है स्टॉक स्प्लिट की संभावना हो सकती है, कंसिडर कर सकती है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में स्टॉक स्प्लिट हो। अब ये कब होगा, कितना होगा, कैसे होगा, कितना स्टॉक मिलेगा, देखो यार मैं आपको सीधी बात बताऊं, यहाँ पे अभी भी मीटिंग नहीं हुआ है। ये जो न्यूज़ है यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आप इसको रीड करोगे तो the state owned defence company said the meeting of the board of directors, मतलब जो मीटिंग है बीओडी का, will be held on twenty seventh June. तो to consider a proposal for sub division of equity shares. तो यहाँ पे इस प्रपोजल के लिए, मतलब ये जो sub division of equity shares है जिसको हम स्टॉक स्प्लिट कहते हैं, इस प्रपोजल के लिए जो मीटिंग है वो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून, आप इस डेट को याद रख सकते हो, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून को ये जो है आएगा कि स्टॉक स्प्लिट कैसे करना है, <clears throat> सॉरी कैसे करना है, कब करना है, अ, किस हिसाब से करना है, है ना, कि कितना स्टॉक स्प्लिट होगा, कितना मिलेगा, सब कुछ जो है जितना सारा आपको डेटा है वो अभी आपको नहीं मिलेगा। अभी एक प्रपोजल रखा गया है, अभी बीओडी उसके ऊपर बैठेगी मीटिंग पे, फिर ही सब कुछ फिक्स होगा। तो आप इस डेट को याद रख सकते हो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जून, ठीक है। और आप धीरे धीरे चेक करते रहना। बाकी अभी स्टॉक स्प्लिट है तो अच्छी बात है। और बाकी कुछ ऐसे देख सकते हो आज के दिन ये भाग रहा है कुछ। आगे बढ़ते हैं, अगला न्यूज़ है आईआरबी इंफ्रा की तरफ से। तो आईआरबी इंफ्रा जो है आज के दिन फोर परसेंट अप है। क्यों? तो strong strong toll collection in May, तो मई के मंथ में जो टोल कलेक्शन है, ठीक है, वो अच्छा रहा। ये देख सकते हो, ये जो इस तरह का टोल होता है आपको पता भी होगा, तो इस तरह का टोल कलेक्शन होता है, तो वो कलेक्शन कितना रहा वो मैं आपको बताता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पे आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपर्स का टोल कलेक्शन 20% ग्रो किया इन मई। और अगर आप इसको कंपेयर करोगे ईयर एगो पीरियड से, मतलब मई 2022 सॉरी मई 2022 और मई 2023, अगर आप इन दोनों को कंपेयर करोगे तो यहाँ पे एक 20% का अपसाइड, 20% का ग्रोथ हमें दिखता है। उसके साथ ही पहले <clears throat> पहले मतलब मई 2022 में 343 करोड़ का कलेक्शन था, जबकि ये बढ़ करके मई 2023 में 411 करोड़ का कलेक्शन हो चुका है। और जैसे मैंने कहा वो 20% अपसाइड है, तो 20% ग्रोथ है, अच्छी बात है। बाकी अगर आप चाहो तो कुछ यहाँ से रीड कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अगला जो न्यूज़ है वो है मोतीलाल ओसवाल की तरफ से। तो मोतीलाल ओसवाल ने अपग्रेड कर दिया है डीमार्ट को बाई के लिए, ठीक है। और यहाँ पे टारगेट फिक्स किया है 4200 और यहाँ पे देख सकते हो बाई रेटिंग दिया है, ठीक है, owner of DMart stores with a buy rating of neutral earlier and increased its target price to four two double zero a share up eighteen percent from its current market price. तो यहाँ पे आप देख सकते हो सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे न्यूट्रल से अपग्रेड करके बाय रेटिंग पे इन्होंने दिया है, पहली बात। दूसरी बात, यहाँ पे टारगेट प्राइस जो है उसको 18% मतलब 18% नहीं, फोर टू डबल ज़ीरो, ठीक है, जितना टारगेट प्राइस होना चाहिए। टारगेट प्राइस कितना है, फोर टू डबल ज़ीरो, और फोर टू डबल ज़ीरो अभी के करंट मार्केट प्राइस से अराउंड 18% अप है, मतलब इनके हिसाब से 18% का भी जो है गेंस इसमें आ सकता है, कुछ इस तरह से आप समझ सकते हो। एंड पीछे से अगर आपको कुत्तों की आवाज़ आ रही है उसे इग्नोर करना, मैं भी क्या कर सकता हूँ। आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ पे और भी बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक है। क्यों अपग्रेड हुआ after the continued robust earning, ठीक है, या expected recovery in same store sales growth जो मैं आपको कहता हूँ एस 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 जी, और easing inflation and cheap valuations, तो जो भी है इन सब चीज़ों में भी जो है यहाँ पे uh, uh, अच्छा खासा अर्निंग आया, तो इन सब चीज़ों की वजह से यहाँ पे जो है मोतीलाल ओसवाल ने इसे अपग्रेड किया है एंड इसके वजह से आज डीमार्ट का शेयर थोड़ा सा ऊपर भी है अगर आप देखोगे तो। यहाँ पे अगला जो लास्ट न्यूज़ है इस वीडियो का, बट इसके बाद भी न्यूज़ आएगा तो मैं डेफिनेटली कवर करूँगा। तो जो लास्ट न्यूज़ है वो है स्पाइस जेट की तरफ से। तो SpiceJet flies 5.5% हायर, मतलब आज के दिन ये 5.5% अप है। आ, क्यों? To induct ten Boeing 737 aircraft, ठीक है। और ये अनाउंसमेंट uh, कब आया था? Came just a day after the SpiceJet said it has partnered with FTAI aviation effectively to manage maintenance expenses to minimise aircraft down time. तो यहाँ पे आप देख सकते हो the airline has signed a lease agreement of 10 Boeing 737 planes including 5 737 max. तो यहाँ पे 10 737 बोइंग 737 प्लेन्स का एग्रीमेंट यहाँ पे मतलब लीज एग्रीमेंट, ठीक है, यहाँ पे साइन किया गया है, जिसमें से पाँच जो है वो 737 मैक्स है एंड पाँच नॉर्मल 737 होगा, ठीक है। एंड यहाँ पे और भी चीज़ें चाहो तो आप रीड कर सकते हो। एंड ये ऑब्वियसली एक अच्छी बात है, यहाँ पे आ, कुछ लीज एग्रीमेंट करना दस बोइंग 737 एयरक्राफ्ट के लिए अच्छी बात है और इसी वजह से मार्केट इसको पसंद भी कर रहा है, देख सकते हो 5.5% हायर है। तो फिलहाल तो यही कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे जो मैंने कवर किया, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ कुछ कंपनीज़ के बारे में। एंड अगर इसके बाद भी और कोई न्यूज़ आता है, कोई भी कंपनी का कुछ अच्छे खासे मतलब स्ट्रॉन्ग न्यूज़ आते हैं, तो मैं डेफिनेटली कवर करूंगा हर बार की तरह। तो सब्सक्राइब कर लो एंड एंड करते हैं इस वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी कर देना, शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ अगर हो सके तो। बाकी सब्सक्राइब करके जो है बेल notification आपको ज़रूर से प्रेस करना है, नहीं तो यार फिर आपको notification नहीं मिल पाएगा। मिलते हैं यार किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड thanks for watching.